सूरत सहर के कपड़ा ओद्योगों को गुलगा बारिस और कोरोना का ग्रहन दिपावली में अच्छा गुरू स्वामी लेकिन समय पर भुकता नहीं मिला तमिलनाडु में बारिस और केरल में कोरोना से पैसा डूप कया सूरत के वियपारियों को 1000 करोन रुपय से अधिक का भुकतान हुआ सूरत में कपड़ा वियपारी दक्सिर भारत में अच्छे वियपार के खिलाप समय पर पैसा नहीं मिलने से परेशानी में है त्रेक्टर मार्केट में जो भी अच्छा माहूल दिवाली का गया है लेकिन केरला और इसमिस तरह से बाढ़ आई है किस तरह के वियपारियों तो पैसे लगे अधिक देखिए दिपावली की बात करने चाहिए तो पिछले दो सालों से दिपावली की सीजन कोई खास नहीं की कोरोना था देश में जैसे संक्रम नकम हुआ सो क्रोड से ज्यादा डोज लगे दिपावली की खरीदी आप रताशी निकली सारे राज्यों से इंडिया के सारे लगने सरा है और पॉंगल की सीजन को में जो हैं साॉथ की सीजन पांच फिस्टेट लेकिन साउथ के तो इस्टेट अपर्वारिबज़ की वजजह से करीबन से वारे तो चैनि उसके आसपास 25 दिलों में इतनी बार्वार्ट सी पोजीशन हो गई तो जन जीवन को समानी होने में भी 15 लगेगे बारिश्वा रुप गई लेकिन अभी केरला में चलो भी सेम पोजिशन केरला की होने की वज़े से यह दो जो इस्टेट है इन में जो हमारा पॉंगल का व्यापार वह जुरू डिफेक्टेट होगा जैसे हमारा पॉंगल का व् पंद्रा सुपरोड का यहां का दो इस्टेट में माल गया है तो वह पैसा आने में तकलीब होगी वह इसलिए होगी कि जीन जिलों में अथी बाढ़ आई है तो जब दुखाने नहीं खुली है घर से बाहर लोग नहीं निकले हैं तो वह दुखाने खोलेंगे घर से बाहर कि जंजी और सामानी होगा और उनका व्यापार चलेगा तब पैसा आएगा तो वह पैसा हमारा जरूर यहां पर सुरत के व्यापार का अठकेगा तकरीबन 500 क्रोड पे हुआ क्या है कि आने वाल टाइम में लगन सदा है करीबन जूर जुलाई तक सावे कंटीनियो तो अठ